Hello friends, this is Khayati Sethi. Welcome to your own YouTube channel Satguru Institute. I hope you all fine. So friends, आज हम पोइट्री सेक्शन की third poem A Ballad of Sir Pertab Singh के कुछ इंपॉर्टेंट Questions Answers करेंगे। लास्ट video में हमने A Ballad of Sir Pertab Singh poem को कंप्लीट कर लिया था। इससे पहले हमने मेन कोर्स बुक के फोर चैप्टर्स कर लिए। Lesson one the happy prince, lesson two where is science taking us, lesson three secret of happiness and lesson four the gift for Christmas. In four chapters के Questions Answers भी हमने कर लिए हैं। इसके अलावा पोइट्री सेक्शन की थ्री पोएम्स भी कंप्लीट हो चुकी हैं। Poem one character of a happy man, poem two death the leveller and poem three A Ballad of Sir Pertab Singh. Poem one and poem two के Questions Answers भी हो चुके हैं। जिन्होंने अभी तक पोएम्स एंड चैप्टर्स नहीं किए हैं वो कर लीजिए। लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा चैप्टर्स की इंग्लिश प्रोज सेक्शन नाम से अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, पोएम्स की इंग्लिश पोइट्री सेक्शन नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है और Questions Answers की question answers of all chapter नाम से अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है। इन तीनों प्लेलिस्ट का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे A Ballad of Sir Pertab Singh के कुछ important question answers. So please आप इस video को एंड तक देखिए। video अच्छा लगे तो आप video को लाइक और शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell icon को प्रेस करना ना भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की video. तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, write a summary of the poem in your own words. कविता के सार को अपने शब्दों में लिखिए। तो इसका आंसर है, Pratap Singh was the king of Jodhpur. जो प्रताप सिंह थे वो जोधपुर के राजा थे। He had a friend who was an Englishman. उनके एक फ्रेंड थे, मित्र थे, जो कि एक अंग्रेज थे। सडनली द फ्रेंड डाइड। अचानक ही प्रताप सिंह के फ्रेंड की डेथ हो जाती है। Pratap Singh himself carried his friend's bier. जो प्रताप सिंह थे उन्होंने खुद अपने फ्रेंड की अर्थी को उठाया था। He did not care for the warnings of the priests who said that he would lose his caste by carrying the bier of an Englishman. जो प्रताप सिंह थे उन्होंने पुजारियों की चेतावनी की परवाह किए बिना अपने दोस्त की अर्थी को उठाया था। और जो वो पुजारी थे वो क्या चेतावनी दे रहे थे राजा को, वो ये कह रहे थे, वो चेतावनी दे रहे थे कि अगर आपने अपने दोस्त यानी कि अपने अंग्रेज दोस्त की अर्थी को कंधा दिया तो आप अपनी जाति धर्म को खो बैठोगे, क्योंकि जो प्रताप सिंह थे वो एक हिंदू जाति के राजा थे और हिंदू धर्म ये इजाज़त नहीं देता है कि कोई भी हिंदू व्यक्ति किसी गैर हिंदू व्यक्ति की अर्थी को उठाए। इसीलिए जो पुजारी थे वो प्रताप सिंह को चेतावनी दे रहे थे। पर प्रताप सिंह जो थे वो जाति प्रथा पर विश्वास नहीं करते थे, वो जाति प्रथा के भेदभाव पर विश्वास नहीं करते थे, तो उन्होंने इसकी परवाह किए बिना अपने दोस्त की अर्थी को कंधा दिया था। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the central idea of the poem. इस कविता का सेंट्रल आइडिया क्या है? तो इसका आंसर है, this poem exposes the folly of caste system. ये जो पोएम है, ये पोएम, ये कविता जाति प्रथा की मूर्खता को एक्सपोज करती है। All men are equal in God's eyes. सभी व्यक्ति, सभी लोग भगवान की नज़रों में, भगवान की दृष्टि में बराबर हैं। No caste is high और लो। कोई भी कास्ट बड़ी या छोटी नहीं होती। Humanity is the true caste. जो इंसानियत होती है वो ही एक सच्ची जाति होती है। Such a caste which divides man from man can not be called true caste. जो कास्ट, जो जाति एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से अलग कर देती है वो जाति कभी भी सच्ची जाति नहीं होती है। सो फ्रेंड्स, इस पोएम में जो पोएट है वो यही कहना चाहते हैं कि जो इंसानियत होती है वही एक सच्ची जाति होती है। अगर आप में इंसानियत है तो आपकी जाति सच्ची है, चाहे आप लोअर कास्ट से बिलोंग करते हो, चाहे आप अपर कास्ट से बिलोंग करते हो। ये कास्ट सिस्टम है, ये सोसाइटी के द्वारा बनाया गया है, ना कि ईश्वर के द्वारा। ईश्वर की नज़रों में सभी लोग बराबर हैं, जो एक दूसरे की हेल्प करता है, जिसमें इंसानियत है, वही सच्ची जाति का व्यक्ति है। तो चलिए देख लेते हैं next question. Question number three, who was Sir Pertab Singh? Sir Pertab Singh कौन थे? Sir Pertab Singh was the king and emperor of Jodhpur. जो सर प्रताप सिंह थे वो जोधपुर के राजा और सम्राट थे।
He lived in the red rose house. वो रेड रोज़ हाउस में रहते थे। रेड रोज़ हाउस का मतलब ये है कि उनका जो घर था, महल था, वो लाल रंग के पत्थरों का बना हुआ था। He was a true friend. वो एक सच्चे मित्र थे। उन्होंने सच्चे मित्र होने का फ़र्ज निभाया था। वो ये बात अच्छी तरह से जानते थे कि अगर उन्होंने अपने अंग्रेज दोस्त की अर्थी को कंधा दिया तो वो अपनी जाति और धर्म को सदा के लिए खो बैठेंगे, पर उन्होंने इस बात की परवाह किए बिना अपनी दोस्ती का फ़र्ज अच्छी तरह से निभाया। He did not believe in the caste system. वो जाति प्रथा के भेदभाव में, जाति प्रथा में विश्वास नहीं करते थे। For him the caste of a soldier was the only true caste. Pratap Singh के मुताबिक एक सोल्जर की कास्ट, एक सैनिक की जाति ही एक सच्ची जाति होती है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell icon को प्रेस करना ना भूलिए। तो चलिए देखते हैं हमारा next question. Question number 4, why did Pratap Singh immediately like the English soldier? Pratap Singh को तुरंत ही इंग्लिश सोल्जर क्यों पसंद आया? तो इसका आंसर है the Englishman seemed a true soldier. जो इंग्लिशमैन था वो देखने में एक सच्चा सैनिक लग रहा था। Pratap Singh himself was a true soldier. जो प्रताप सिंह था वो खुद भी एक सच्चा सैनिक था। That was the reason that he immediately liked him. यही कारण था कि प्रताप सिंह इंग्लिश सोल्जर को तुरंत ही पसंद करने लगा। He did not believe in any caste discrimination. जो प्रताप सिंह था वो किसी भी तरह के जाति प्रथा के भेदभाव में विश्वास नहीं करता था। For him the caste of a soldier was the only true caste. उसके मुताबिक एक सैनिक की जाति ही सच्ची जाति होती है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है वो कंप्लीट होता है। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का टेलीग्राम पर चैनल बना हुआ है SATGURU INSTITUTE के नाम पर। इस चैनल पर आपको सभी तरह की पीडीएफ्स मिल जाएंगी, सभी तरह के जो यूट्यूब वीडियोस के लिंक है वो मिल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, आप टेलीग्राम चैनल SATGURU INSTITUTE को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं question number 5। Question number 5, how did the two comrades spend their days? Comrades means साथी, सहयोगी या मित्र। कैसे दोनों साथी अपने दिन को व्यतीत करते थे? तो इसका आंसर है the two companions spend their days together. दोनों साथी अपना दिन इकट्ठे व्यतीत करते थे। They went for a ride in the morning and evening. दोनों साथी सुबह और शाम को घुड़सवारी करने के लिए जाते थे।
They told each other stories of love and adventure. दोनों ही एक दूसरे को अपने अपने प्यार और साहस की कहानियाँ सुनाते थे। Thus they spend their days happily. इसी तरह से उनके जो दिन थे वो खुशी खुशी व्यतीत हो रहे थे। Then one day suddenly the English soldier died. तभी क्या होता है, अचानक जो प्रताप सिंह का फ्रेंड होता है, मित्र होता है, इंग्लिश मैन या इंग्लिश सोल्जर, उसकी अचानक ही मृत्यु हो जाती है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर फाइव है वो कंप्लीट होता है। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का इंस्टाग्राम पर ऑफिशियल अकाउंट बना हुआ है SATGURU INSTITUTE नाइन एट। आप इंस्टाग्राम पर SATGURU INSTITUTE को फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं question number six. Question number six, why was Pratap Singh asked to send a sweeper when the Englishman died? जब इंग्लिशमैन की मृत्यु हो गई तब प्रताप सिंह को स्वीपर भेजने के लिए क्यों कहा गया? तो इसका आंसर है four man were needed to carry the Englishman's bier. Englishman की अर्थी को उठाने के लिए चार व्यक्तियों की ज़रूरत थी। But in Jodhpur they could find only three British. पर जोधपुर में उन्हें सिर्फ तीन ब्रिटिश ही मिलते हैं। None of the person of the Hindu caste were ready to carry the bier of a non Hindu. Hindu जाति का कोई भी व्यक्ति गैर हिंदू की अर्थी को उठाने के लिए तैयार नहीं था। Therefore Pratap Singh was asked to send a sweeper. इसीलिए प्रताप सिंह को कहा जाता है कि वो एक सफाई कर्मचारी को भेज दें। A sweeper has no caste to lose. क्योंकि जो एक स्वीपर होता है उसकी कोई जाति नहीं होती है कि वो उसे खो सके या उसे भ्रष्ट कर सके। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है वो कंप्लीट होता है। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का फेसबुक पेज बना हुआ है SATGURU INSTITUTE ऑफिशियल। आप इस पेज को फॉलो, लाइक और शेयर कर सकते हैं। Question number seventh, what was the problem that arose when the Englishman died? जब इंग्लिशमैन की मृत्यु हो गई तब कौन सी समस्या पैदा हो गई? तो इसका आंसर है four man were needed to carry an Englishman's bier. Englishman की अर्थी को उठाने के लिए चार व्यक्तियों की ज़रूरत थी।
But only three British were able to find him in Jodhpur. पर जोधपुर में सिर्फ तीन ब्रिटिश ही मिल सके। None of the Hindu were willing to lift the bier of a non Hindu. कोई भी हिंदू व्यक्ति किसी गैर हिंदू की अर्थी को उठाने के लिए तैयार नहीं था। Thus a problem arose to find a fourth person who could lift the bier. इसीलिए चौथा व्यक्ति जो इंग्लिशमैन की अर्थी को कंधा दे सके उसे ढूंढने की समस्या पैदा हो गई। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन्थ कंप्लीट होता है। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का ट्विटर पर ऑफिशियल अकाउंट बना हुआ है, आप ट्विटर पर SATGURU INSTITUTE को फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what according to the priest had Pratap Singh lost, why? पुजारियों के मुताबिक प्रताप सिंह ने क्या खोया था और क्यों खोया था? तो इसका आंसर है, the priest said that Pratap Singh had lost his caste because he had carried the bier of a foreigner. पुजारियों का कहना था कि प्रताप सिंह ने अपनी जाति को खोया था क्योंकि उन्होंने एक गैर हिंदू व्यक्ति की अर्थी को उठाया था। Religion did not allow it, जो कि हिंदू धर्म है इसकी इजाज़त नहीं देता है। Pratap Singh defied religion. Pratap Singh ने धर्म की अवहेलना की थी। He had made himself impure. Pratap Singh ने खुद को अपवित्र, अशुद्ध बना लिया था। In this way he had lost his caste. इस तरीके से प्रताप सिंह ने अपनी कास्ट को खो दिया था। However Pratap Singh did not care what the priest said. पर जो प्रताप सिंह थे उन्हें इस बात की कोई परवाह नहीं कि पुजारियों ने उनके बारे में क्या कहा था। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारी पोएम के Questions Answers हैं वो कंप्लीट होते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन, फेसबुक, इंस्टाग्राम किसी पर भी पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell icon को प्रेस करना ना भूलिए। तो मिलते हैं जल्द ही एक नई वीडियो के साथ। Thanks for watching this video. Keep watching Satguru Institute.